बातें ऐसी चल रही हैं, लेकिन एक बात बताइए, जो पहले फ़ेज़ में वोटिंग हुई वो 2019 की तुलना में कम हुई है, चाहे वो Madhya Pradesh हो या देश हो।
आप अगर उसका थोड़ा बारीकी से विश्लेषण करेंगे तो आपको ध्यान ध्यान देगा। जैसे उदाहरण के Madhya Pradesh की बात करते हैं, जहाँ सीधी हमारा तुलनात्मक रूप से सबसे ज़्यादा कम की बात आती है, तो बिहार में तो 49 के भी नीचे गए हैं। ये जो खास करके वर्तमान में फसल कटाई का समय चल रहा है, शादियों का समय बहुत है, और पहले हम ये पूरे बेल्ट में मई में चुनाव करा रहे थे गए 2019 में, अभी अप्रैल के भी हम पहले से दूसरे सप्ताह में चुनाव करा लेते हैं, तो स्वाभाविक रूप से इसका जो असर पड़ता है वो ही कारण रहा है। और फिर ये बात भी सही कि अब चुनाव आयोग आगे पीछे विचार करेगा कि अगर दूर दूर से वोटर अगर रहता है तो आप भी किसी पार्टी को वाहन नहीं लगाने देते हो, आपके पास कोई वाहन खुद लगाते नहीं हो, तो आखिर मतदाता अपने मतदान केंद्र तक आने में जो उसकी कठिनाई है उसके बारे में कोई ना कोई तो विचार आगे पीछे, आज नहीं तो कल हमको विचार करना पड़ेगा कि कोई प्रबंधन करो जिससे वो अपने मतदान केंद्र तक आ जाए, क्योंकि चुनाव आयोग की भी इच्छा, हम सबकी भी इच्छा रहती है कि मतदान अधिकतम हो जाए, लेकिन अधिकतम होने में जो दूरी वाला पार्ट है, जैसे जहाँ आदिवासी अंचल है, बहुत दूर दूर गांव है, बहुत दूर दूर मतदान केंद्र है, ऐसे कुछ कारण है जिन पे विचार करना चाहिए।
लेकिन विपक्ष ये कह रहा है कि जो वोटर नहीं निकला है वो BJP का वोटर है, वो ओवर कॉन्फिडेंट है, उसको लग रहा है कि अब तो 400 पार है, क्या वोट करना, और जो निकला है वो विपक्ष का वोटर है।
अब उल्टा मैं बता दूं जरा आपको, अगर आपने एक सीधी की बता देता हूं, सीधी में एवरेज हमारा 15% से कम वाला है, लेकिन जो सीट विधानसभा हमारी नहीं है, जैसे चुरहट, ये congress की सीट है, लेकिन यहाँ 20% वोट कम डला है, इसको क्या बोलोगे? इसका मतलब कि congress ने अपनी चुनाव के पहले हार मान ली, वो अपने सारे मैकेनिज्म में उनने मान लिया कि यहाँ मोदी आ रहे हैं और भाजपा जीत रही है, इसलिए वो बाकी जगह हम 12, 14, 10, 9, 8% डाउन गए। लेकिन अगर 8 विधानसभा लोकसभा में आती,
नहीं, लेकिन अगर आप जो कह रहे हैं उसके अनुसार कार्यकर्ता तो वहां से यहां स्विच कर गए हैं, लेकिन वोटर नहीं स्विच कर पाया क्या?
मैंने इसीलिए तो बोला कि अब आप आपको उनकी भाषा में, congress की भाषा में जवाब दे रहा हूं कि अगर वो इस ढंग से बताते हैं तो क्या कारण है कि हमारी सीधी की चुरहट विधानसभा हमारे हाथ में नहीं, वहां 20% कम वोट डला है, लेकिन जहां BJP जीती वहां 14, 15, 12, 9 जीता है, तो congress अपने चुनाव को पहले हार गई, इसका मतलब ये तो दिख रहा सामने।
अच्छा, ऐसा लग रहा।